धमपद चित्वक की कथा और गासा नमबर 38 अर्थिस नमबर चित्वक की ये कथा है देखिए नाम जो पाली के अंदर है पुराने उनमें पीछे कोई जाती का सिस्टम या कोई जाती के आज की तरह के नाम नहीं है बिसकली आज जो नाम आप सुनते हैं और देखते हैं पूरे भारत में वो नाम लगबख 60-70 साल पहले से इजाद हुई हैं इससे पहले वो नाम नहीं थे लोगों के बड़े सादा नाम होते थे और पाली में पीछे जाती का कोई नाम नहीं होता था क्योंकि पाली के समय भगवान बुद्ध के समय जातियां थी ही नहीं बहुत बात में जाके बनी है प्राचीन कथाओं में या जो मैथलोजी है उसके अंदर भी जो पात्र हैं उनके नाम के पीछे जातिया नहीं है ये ध्यान देने वाले बात है कि जातियां जैसे जैसे आप नाम को देखेंगे क्योंकि जो महापरुस हुए है उनके नाम के पीछे भी जातियों के नाम नहीं है तो जातियों के नाम अभी 60-70 साल से रगब दूसरी या तीसरी पिड़ी से इजाद हुए है पैदा हुए है जो लोगों की मनोबरती को बताते है कि जाति ने कब सबसे ज़्यादा अग्रूरूप रखा हुआ है कि लोग जाति की पोच लगाए घूम रहे है यहाँ जो नाम है चित्त हत का मतलब है चित्त माने माइंड होता है मन होता है और हत्त माने होता है हाथ में यानि कि जो माइंड के हाथ में है जो मन के हाथ में है जो मन के वस में है ये नाम उसका है जो यहाँ करेक्टर है ये जो चित हत करेक्टर है जो विक्ती है ये नाग है बेसिकल ये नाग है और ये अपने बैलों को धूंडता हुआ एक दिन एक आराम में पहुंच जाता है आराम जो आज की जेट में हम बुद् करते थे रैस्ट करते थे रहते थे बिहार तो चितहत्त जब अपने बैलों को ढूनटा हुआ वहां पॉँसता है तो बैल तो उसे नहीं मिलते भिककू रू जाते हैं और भिककू उसको कुछ बचा हुआ खाना, जो उन से बचा वो दे देते हैं ऐसा स्वाधिस्टख खाना उसने पहले कर भी नहीं खाया क्योंकि भिक्तों को लोग सबसे अच्छा खाना ही दान में देतेथे क्योंकि दान देना कि भाद में उ circumeed इतना वढ़ते थे खाने के बदले में उनको सिक्षा देते हैं इसी को भिक्का बोला गया है यानि के भिर्मन करते हुए सिक्षा देना और भोजन दान में लेना तो चित्त हत्त को बड़ा अच्छा लगता है कि बही भोजन थना बड़या मिला है और वो भोजन के लालच में पवज्जा घ्रन कर लेता है और भिक्कू बन जाता है सामनेर बन जाता है जब वो सामनेर बन जाता है तो उसकी पत्नी के साथ में कामरत रहता है वो उसको जाग वह उग्रू होती है, उग्रू होती है, तो वह नियम के नुसार चीवार्ण शोड़ देता है, और ग्रस्त में चला जाता है. ग्रस्त में जाने के बार जब वह काम बासना से उसका मन भर जाता है, फिर वह चीवार ले लेता है क्योंकि उसको बोजन चाहिए ऐसा वो आना जाना छे वार करता है कोई नियम तो है नहीं क्योंकि नियम ऐसा हो कि तीन बार आ सकता है तीन बार जा सकता है कितनी बार आ सकता है कितनी बार जा सकता है सात्वी बार छटी बार जब वो जाता है तो वहाँ जाके वो अपनी पतली की अवस्था देखता है सोते हुए उसका सरीर देखता है उसके बाल देखता है ध्यान से देखता है ध्यान से देखने पर पता चलता है कि वही जो उसका रूप और सौंदर है वह सारा का सारा ही changeable है बदलने वाला है, बदलता रहता है वह इस्थिर रही है, वो जाने वाला है वो खत्म होने वाला है वो किसी भी हलत में नित्य नहीं है अंित्य है, अनिच्च है यानि कि impedemanent है ऐसा देखके उसको फिर अपना जो भिक्कु वाला जीवने याद आता है और वो फिर दोड़ता है अपना चीवल लेके बिहार की तरफ इस वार भिक्को संग उसको पवज्जा देने से मनय करतेता है सात्मी वार बहुत ज़्यादा अनुमिने करने के बाद बहुत कुछ करने के बाद में भिक्को संग उसको पवज्जा देता है उसको भिक्को संग में सामिल कर लेता है भिक्को संग में सामिल करने के बाद सात्मी वार जब वो आता है तो वो अरहत हो जाता है आरत उस अवस्ता को बोते हैं निप्रान प्राप्त जहां आदमी अपने राग और दुष से मुक्त हो जाता है जीते जी सारे दुखों से सारे एक्छाओं से परह हो जाता है जितने और उसके आसपास के लोग थे जितने भी ऑध्को थे, सामने थे उन्हें बड़ा आश्रफ होता है और वो इस बात की जिग्याता साथ करने के लिए भगवान के पास जाते हैं अन्वठित चित्तस्य सधम्मंग अभी जानतो परिलव पसादस्य पईयाने परिपूर्ती अन्वठित चित्तस्य का मतलब है अन्माने बिना वठित माने जो इस्थिर है यानि के अन्माने नहीं और वठित माने इस्थिर जो इस्थिर नहीं है चित्तस्य सधम्मंग का मतलब है के धम के साथ अविजानतो का मतलब है अविज्या का मतलब है के वो अन्विग्य है जानता नहीं है उससे यानि के सधम को नहीं जानता है समसे धम से नहीं जानता है धम को नहीं जानता है उसका जो चित है जो मन है वो अविज्या से अज्यानता से अभी भरा हुआ है वो धम को नहीं जानता है अनवट्थित चितत से का मतलब है कि जो उसका मन है वो अभी इस्थिर नहीं है अस्थिर है उसका जो मन है वो अस्थिर है इस्थिर मन नहीं है यानि इस्टेबल नहीं है अनिस्टेबल मन है इधर उधर भागता रहता है परी लव पसादस से परी माने पूरी तरह से लव जो होता है लव कुष मैंने एक बार बताया आपको लव कुष होता है लव माने होता है उसकी बूंद और कुष माने होता है बहुत नुकिली घास दोनों सब एक साथ चलते हैं लव कुष नुकिली घास के उपर जो उसकी बून होती है मुती तरह चमकती है उसको लव और कुछ दोनों को बोलते है तो परी लव परी माने पूरी तरह से लव माने उसकी बून पसाद माने किलियर साफ पसादस्य पसादस्य का मतलब है यानि कि वो ओसकी बून्द की तरह बहुत चणिक है, इस्थिर नहीं है, कभी भी गिर सकती है, कभी भी उड़ सकती है, कभी भी तूट सकती है यानि वो बून्द बहुत चणिक होती है, ऐसा उसका मन है पैया ने परिपूर्ती यानि जो समझ है जो प्रग्या है जो पैया है वो कभी भी पूरी नहीं होती यानि ऐसा व्यक्ति जो जिसका जो मन है वो बहुत ज्यादा अनिस्टेबल है अस्थर है और जो चित को यानि माइंड को धम को नहीं जानता है जो उसकी बून की तरह से बहुत ज़्यादा छणिक है ऐसे व्यक्ति की पईया समझ कभी परिपून नहीं होती इसको आप अगर हिंदी में और समझना चाहें तो इस परकार है कि जिस व्यक्ति का मन बहुत ज़्यादा अश्थर होता है कभी इधर भागेगा, कभी उधर भागेगा, कभी इधर जाएगा, कभी उधर जाएगा ऐसे छोटे बच्चे का होता है, कभी ये खिरोना लेगा, कभी उस खिरोने को लेगा, कभी ये खाएगा, कभी मुह में हाट डालेगा ऐसे ही जिस व्यक्ति का मन ऐसा होता है जो इस्थिर ना हो जो धम को नहीं जानता हो जो ओसकी बून की तरह बड़ा चंचल हो ऐसे व्यक्ति की किसी भी हालत में परिपोन नहीं हो सकती धन्यवाद संखन शर्नं गच्चामे संखन शर्नं गच्चामे पतं शर्नं गच्चामे संखन शर्नं गच्चामे